दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में तीसरी लहर की तैयारी, प्रवासी मजदूरों के लिए फिर से शुरू होगा कॉल सेंटर, फोन पर ही होगा रजिस्ट्रेशन। जी हाँ, देश में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच श्रम संसाधन विभाग ने फिर से कॉल सेंटर शुरू करने का निर्णय लिया है। इस कॉल सेंटर पर बिहार से बाहर काम कर रहे मजदूरों को पूरी जानकारी दी जाएगी। अगर लॉकडाउन या किसी अन्य कारण से मजदूर किसी भी राज्य में फंस जाते हैं तो उन्हें बिहार आने में सरकार मदद करेगी। कॉल सेंटर पर मिली जानकारी के हिसाब से राज्य सरकार संबंधित राज्यों से बातचीत भी करेगी। साथ ही आपको बता दें कि कॉल सेंटर पर फोन करने वाले मजदूरों का पंजीकरण किया जाएगा। इससे यह जानकारी मिल सकेगी कि कोरोना के बढ़ते मामले के बीच कितने लोग अपने घर वापस आ गए हैं। अगर बिहार आने के बाद कोई मजदूर यहीं रहकर काम करना चाहेंगे तो उन्हें रोजगार दिलाया जाएगा। मनरेगा, सड़क निर्माण सहित अन्य सरकारी विभागों के कामों में उन्हें समायोजित किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में 10 लाख बच्चों ने लगवाया कोरोना का टीका, एक भी बच्चे में नहीं हुआ रिएक्शन, अब सेंटर पर बढ़ रही है भीड़। जी हाँ, बिहार में 15 से 18 साल के 10 लाख बच्चों ने कोरोना की वैक्सीन पहली डोज ले ली है। राज्य में वैक्सीन लेने वाले पहले लड़के रितिका से लेकर अब तक किसी में रिएक्शन का मामला सामने नहीं आया है। ऐसे में सेंटर पर वैक्सीन लेने वाले बच्चों की भीड़ बढ़ रही है। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़ों के मुताबिक गुरुवार को तीन लाख से अधिक बच्चों का वैक्सीनेशन हुआ है। बच्चों के वैक्सीनेशन के साथ संक्रमण से बचाव को लेकर भी जिलों में टीमें एक्टिव की जा रही है। आपको बता दें कि बिहार में तीन जनवरी के बाद से अब तक दस लाख सड़सठ हजार चार सौ पाँच लोगों का वैक्सीनेशन कराया गया है। अगली बड़ी खबर, वैक्सीनेशन का नया कीर्तिमान, देश में अब तक वैक्सीन के डेढ़ सौ करोड़ डोज लगे, पांच दिनों में ही दो करोड़ से ज्यादा बच्चों को लगा टीका। जी हाँ, कोरोना की तीसरी लहर के बीच अच्छी खबर आई है। देश ने कोरोना वैक्सीनेशन का एक और बड़ा मुकाम हासिल कर लिया है। शुक्रवार तक देश में वैक्सीनेशन का आंकड़ा डेढ़ सौ करोड़ के पार चला गया। कोविन डैशबोर्ड के मुताबिक कल देर शाम आठ बजे तक देश में एक अरब पचास करोड़ साठ लाख तीस हजार दो सौ बयालीस डोज दिए जा चुके थे। इधर तीन जनवरी से शुरू हुए पंद्रह से सत्रह साल के बच्चों के वैक्सीनेशन का आंकड़ा भी पाँच दिनों में दो करोड़ डोज के पार हो गया। कोविन के मुताबिक शुक्रवार को दो करोड़ इक्यानवे हजार से ज्यादा बच्चों को पहला डोज दिया जा चुका था। अगली बड़ी खबर, बिहार में आज मिले तीन हजार अड़तालीस नए कोरोना मरीज, पटना में तेरह सौ चौसठ नए केस। जी हाँ, बिहार में बेकाबू कोरोना की तीसरी लहर लगातार मरीजों की संख्या बढ़ा रही है। राज्य में पिछले 24 घंटे में एक बार फिर से बड़ी तादाद में नए कोरोना मरीजों की पहचान हुई है। राज्य में पिछले 24 घंटे में तीन हजार अड़तालीस नए संक्रमित पाए गए हैं।
हैं।
इनमें सबसे ज़्यादा राजधानी पटना में तेरह नए केस सामने आए हैं। बिहार में अब एक्टिव मरीजों की संख्या आठ हज़ार चार सौ नब्बे हो गई है। पटना में सबसे ज़्यादा तेरह सौ चौसठ मरीज़ मिले हैं। वहीं गया में दो सौ तिरानवे, मुजफ्फरपुर में एक सौ तीस, बेगूसराय में पंचानवे, सहरसा में इकसठ और वैशाली में बहत्तर पॉजिटिव मरीज़ पाए गए हैं। मुजफ्फरपुर में एक सौ तीस नए संक्रमित पाए गए हैं, जबकि अररिया ज़िले में अट्ठाईस, अरवल ज़िले में छब्बीस, औरंगाबाद ज़िले में तैंतीस, बांका में छब्बीस, बेगूसराय में पंचानवे, भागलपुर में बासठ, भोजपुर में सत्तर, बक्सर में सत्रह, दरभंगा में बावन, पूर्वी चंपारण में सत्ताईस, गोपालगंज में चार, जमुई में छियालीस, जहानाबाद में पचपन, कैमूर में नौ, कटिहार में निन्यानवे, खगड़िया में छः, किशनगंज में इकतीस, लखीसराय में सात, मधेपुरा में पाँच, मधुबनी में छप्पन, मुंगेर में तेईस, नालंदा में छिहत्तर, नवादा में बारह, पूर्णिया में बीस, रोहतास में तीस, सहरसा में इकसठ, समस्तीपुर में तीस और सारण ज़िले में चालीस नए मरीज़ मिले हैं।
हैं।
इसके अलावा शेखपुरा में नौ, शिवहर में सात, सीतामढ़ी में सड़सठ, सिवान में बाईस, सुपौल में चार, वैशाली ज़िले में बहत्तर और पश्चिमी चंपारण ज़िले में अट्ठाईस नए संक्रमित मिले हैं। अगली बड़ी खबर, देश में पिछले 24 घंटे में एक लाख चालीस हज़ार आठ सौ तिरासी नए मामले, दो सौ बिरासी की मौत, महाराष्ट्र में चालीस हज़ार नौ सौ पच्चीस और दिल्ली में सत्रह हज़ार तीन सौ पैंतीस पॉजिटिव मिले। जी हाँ, देश में पिछले 24 घंटे में एक लाख चालीस हज़ार आठ सौ तिरासी केस सामने आए हैं।
ले।
इससे पहले गुरुवार को भी एक लाख सत्रह हज़ार चौरानवे नए मामले दर्ज किए गए थे। शुक्रवार को दो सौ बिरासी लोगों की मौत हुई है। इसके साथ ही उनचालीस हज़ार पाँच सौ अस्सी लोग ठीक भी हुए हैं। एक्टिव केस का आंकड़ा चार लाख बासठ हज़ार छः सौ तेरह तक पहुंच गया है।
है।
इधर देश में महाराष्ट्र में एक बार फिर से सबसे ज़्यादा मामले दर्ज किए गए हैं। राज्य में पिछले 24 घंटे में चालीस हज़ार नौ सौ पच्चीस मरीज़ मिले हैं। वहीं दिल्ली में पिछले 24 घंटे में सत्रह हज़ार तीन सौ पैंतीस नए केस सामने आए हैं।
हैं।
अगली बड़ी खबर, बिहार सरकार के मंत्री शाहनवाज हुसैन और मुकेश सहनी कोरोना पॉजिटिव हुए होम आइसोलेट। जी हां, बिहार के सियासी गलियारे में कोरोना पसर गया है। शुक्रवार को नीतीश कैबिनेट के दो और मंत्री कोरोना संक्रमित हो गए हैं। उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन और पशु व मत्स्य संसाधन मंत्री मुकेश सहनी भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। अगली बड़ी खबर, कोरोना के शिकंजे में बिहार के वीआईपी, कई मंत्रियों के बाद कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन झा भी संक्रमित। जी बिहार में कोरोना तेज़ी से वीआईपी यानी खास लोगों को अपने शिकंजे में ले रहा है। दोनों डिप्टी सीएम, पूर्व सीएम जीतन राम मांझी के परिवार, मोदी सरकार में मंत्री नित्यानंद और अश्विनी चौबे के बाद प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष मदन मोहन झा भी संक्रमित हो गए हैं। डॉक्टर मदन मोहन झा ने शुक्रवार को ट्वीट करके खुद संक्रमित होने की जानकारी साझा की है।
अगली बड़ी खबर, बिहार विधानसभा के ढाई दर्जन कर्मचारी संक्रमित, सभा सचिवालय 16 तक बंद। जी हाँ, बिहार विधानसभा में कोरोना विस्फोट हुआ है। गत दो दिनों में यहां करीब ढाई दर्जन कर्मियों की रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद शुक्रवार को सभा अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा ने 8 से 16 जनवरी तक सभा सचिवालय को बंद रखने का आदेश दिया है। संक्रमितों में सभा अध्यक्ष सेल के भी कई कर्मी, हाउस गार्ड व सफाई कर्मी शामिल है। अच्छी बात यह है कि खुद सभा अध्यक्ष की रिपोर्ट निगेटिव आई है। बड़ी खबर, राज्य में कहीं बारिश तो कहीं अधिकतम और न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी। जानिए बिहार में कैसा रहेगा मौसम का मिजाज। जी हाँ, प्रदेश में पछुआ एवं उत्तर पछुआ हवा का प्रभाव बना हुआ है। प्रदेश के दक्षिण भाग एवं समीपवर्ती झारखंड और पश्चिम बंगाल तटीय इलाके में एक प्रति चक्रवात का क्षेत्र बना हुआ है, जिसके कारण अगले दो से तीन दिनों में न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री की वृद्धि का पूर्वानुमान है। वहीं अगले 48 घंटों के दौरान बिहार के उत्तर पश्चिम भाग के पश्चिम चंपारण, सिवान, सारण, गोपालगंज में हल्की बारिश हो सकती है। कुछ स्थानों पर हल्के से मध्यम स्तर का कोहरा छाया रहेगा। अगली बड़ी खबर, पटना एम्स में इलाज के लिए पहले इन फोन नंबर पर ले अपॉइंटमेंट, डॉक्टर से घर बैठे भी ले सकते हैं सलाह। जी हाँ, कोरोना के खतरे को देखते हुए पटना एम्स में सख्ती लागू कर दी गई है। अब आम दिनों की तरह मरीजों का इलाज नहीं किया जा रहा है। शुक्रवार से एम्स में इलाज के लिए फोन करके पहले अपॉइंटमेंट लेना जरूरी कर दिया गया है। पंजीयन नियमों में बदलाव कर दिया गया है। अब ओपीडी में मरीजों के इलाज के लिए बदले हुए नियमों का पालन करना अनिवार्य है। अस्पताल में भीड़ कम करने के लिए फोन नंबर भी जारी कर दिया गया है। पटना एम्स में शुक्रवार से ओपीडी में अधिकतम 50 नए मरीजों का इलाज किया जाएगा। पंजीयन के पहले मरीजों को फोन पर अपॉइंटमेंट लेना होगा। इसके लिए फोन नंबर भी जारी कर दिए गए हैं, nine four seven zero seven zero double two three five, वहीं nine four three triple zero eight nine three six, nine four three triple zero eight nine seven zero, nine four seven zero seven zero two one eight four और zero six one two two four five one two seven zero पर मरीज सुबह आठ बजे से शाम चार बजे तक फोन के जरिए अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। इसके अलावा घर बैठे डॉक्टरी परामर्श लेने के लिए लोग zero six one two two four five one nine two three पर कॉल कर सकते हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार में गरीबों को मिलेगा अपना घर, प्रधानमंत्री आवास योजना की सूची में जुड़ेंगे नए नाम। जी हाँ, बिहार सरकार ने प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण से वंचित रहे पात्र परिवारों को अपना नाम जुड़वाने के लिए एक और मौका दिया है। ग्रामीण विकास विभाग ने पीएम आवास की स्थायी वरीयता सूची में अतिरिक्त पात्र परिवारों को शामिल करने के लिए ग्राम सभाएं आयोजित करने के निर्देश दिए हैं। शासक ने दो टूक कहा है कि ग्राम सभा की बैठक बुलाकर अभियान के जरिए पात्र परिवारों के नाम जोड़ने का प्रस्ताव लिया जाए। साथ ही ग्राम पंचायत के रोजगार सहायक या सचिव गांव में ही पात्र होने पर पात्रों के नाम जोड़ेंगे। ग्रामीण विकास विभाग ने पात्र परिवारों के मौजूदा आवास व प्रस्तावित स्थल की जियो टैग फोटो व अन्य जानकारी आवास ऐप पर अपलोड कर ग्रामीण विकास मंत्रालय को भेजेगा। मार्च 2022 तक 17 प्रतिशत लक्ष्य पूरा करना है। बड़ी खबर, बिहार में वायु प्रदूषण और जानलेवा, बक्सर, छपरा, सिवान, मुजफ्फरपुर और गया में दिल्ली से खराब हालात। जी हाँ, बिहार में कोहरे की चादर में प्रदूषण ने पांव पसार लिए हैं। प्रदूषण की मात्रा लगातार बढ़ती जा रही है। गुरुवार को बक्सर देश का सर्वाधिक प्रदूषित शहर रहा, जहां एयर क्वालिटी इंडेक्स चार सौ छप्पन रिकॉर्ड किया गया। इसके अलावा मुंगेर, छपरा, सिवान, मुजफ्फरपुर, सासाराम, गया और दरभंगा में भी ज्यादा प्रदूषण रिकॉर्ड किया गया। वहीं दिल्ली में प्रदूषण की मात्रा दो सौ चौवन दर्ज की गई। बिहार राज्य प्रदूषण नियंत्रण परिषद के अध्यक्ष डॉक्टर अशोक कुमार घोष का कहना है कि कोहरा फैला है, सड़कों पर बालू डोरे वाहन के परिचालन से हवा में उड़कर धूल प्रदूषण को और घना कर दे रहा है। इससे लोगों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। अगली बड़ी खबर, बिहार में बगैर मास्क के निकले तो देना होगा फाइन, गाड़ी भी होगी जब्त। जी हाँ, तीसरी लहर को लेकर नई बंदिशें लागू होने के बाद कल से राजधानी पटना में सख्ती भी देखने को मिली है। पटना में अगर आप मास्क के बगैर घर से बाहर निकले तो आपको फाइन देना पड़ेगा। इतना ही नहीं, अगर किसी गाड़ी में मास्क के बगैर लोग सफर करते पाए गए तो उस गाड़ी को भी जब्त किया जा सकता है। पटना के डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने स्पष्ट कर दिया है कि कोरोना नियंत्रण के लिए किसी भी तरह की लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इसके अलावा सार्वजनिक स्थल पर बगैर मास्क के अगर कोई व्यक्ति पाया गया तो धावा दल उसे फाइन करेगा। और अंत की बड़ी खबर, उत्तर प्रदेश में आरक्षी नागरिक पुलिस और फायरमैन के छब्बीस हजार तीन सौ बेरासी पदों के लिए नोटिफिकेशन जारी। जी हाँ, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड ने आरक्षी नागरिक पुलिस के छब्बीस हजार दो सौ दस पद और फायरमैन के एक सौ बहत्तर पदों को सीधी भर्ती को जाने के लिए अपने टेंडर के माध्यम से आवेदन आमंत्रित किए हैं। भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हो गया है। इन कुल छब्बीस हजार तीन सौ बिरासी पदों पर आवेदन करने के इच्छुक उम्मीदवारों को आधिकारिक website U double P B P dot government dot in पर आवेदन करने के लिए जाना होगा। प्रस्ताव प्राप्त होने का अंतिम दिन 27 जनवरी 2022 दोपहर 12 बजे तक है। बता दें कि इन पदों पर उम्मीदवारों का आवेदन ऑनलाइन स्वीकार किया जाए, लेकिन ऑफलाइन लिखित परीक्षा आयोजित की जाएगी। इसी के साथ ही एडमिट कार्ड भी ऑनलाइन माध्यम से जारी किए जाएंगे। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि आपके गांव में सभी गरीब परिवारों को प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ मिला है या नहीं। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।